हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट टाइम हम लोग पढ़े थे Applications of Derivatives और पिछले वीडियो में हम लोग ने अपना Exercise 4.3 खत्म कर लिया था। So in this video we are going to start with Applications of Derivatives का Exercise 4.4। इस वीडियो में हम लोग आज 4.4 स्टार्ट करेंगे। अच्छा, 4.4 स्टार्ट करने से पहले कुछ बातें हैं 4.4 से रिलेटेड जो मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ। देखो, हम लोगों ने 4.1 किया तो 4.1 में हम लोगों ने किस चीज़ के बारे में पढ़ा? 4.1 किया हम लोगों ने तो 4.1 में हम लोगों ने पढ़ा था equation of tangent and normal. क्या पढ़ा था हम लोगों ने? Equation of tangent and normal, यही टॉपिक था जो हम लोगों ने 4.1 में कवर किया था। फिर हम लोगों ने स्टार्ट किया 4.2। अच्छा, 4.2 में हम लोगों ने किस टॉपिक के बारे में पढ़ा था? अगर तुम लोगों को याद हो तो मैं तुम लोगों को बता दूं कि हम लोगों ने 4.2 में पढ़ा था इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग फंक्शंस के बारे में। किसके बारे में पढ़े थे? इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग फंक्शंस के बारे में। ये एक चीज़ हो गई। अच्छा, एक चीज़ और, हम लोगों ने फिर 4.3 भी किया। जब हम लोगों ने 4.3 किया तो 4.3 में हम लोगों ने किस चीज़ के बारे में पढ़ा? 4.3 में हम लोगों ने पढ़ा मैक्सिमा और मिनिमा के बारे में। किसके बारे में पढ़ा? मैक्सिमा और मिनिमा के बारे में पढ़ा। सो 4.1 में equation of tangent and normal, 4.2 में इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग फंक्शंस, और 4.3 में मैक्सिमा और मिनिमा। ये कुछ बातें थी जो हम लोग अभी तक क्या कर रहे थे, पढ़ रहे थे। लेकिन तुम लोग ने एक चीज़ नोटिस अगर की होगी, अगर तुम लोग एक्सरसाइज को अच्छे से सॉल्व कर रहे थे, तुम लोग ने एक चीज़ नोटिस की होगी। मैं तुम्हें एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, टेक्स्ट बुक के अंदर चलते हैं, एक चीज़ समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे देखो ज़रा ध्यान से, देखो here it is are 4.1, ये अपना 4.1 है। जब हम लोगों ने 4.1 किया तो उसमें हम लोगों ने देखो स्टार्टिंग में कुछ 1 2 3 तीन वो फंक्शन वाले क्वेश्चन सॉल्व किए। उसके जस्ट बाद यहाँ पर आया 1 2 वर्ड प्रॉब्लम, दो क्या आ गए, वर्ड प्रॉब्लम आ गए। देखो यहाँ पे नॉर्मल क्वेश्चन थे मैथमेटिक्स वाले जो सॉल्व करते थे हम लोग। उसके जस्ट बाद यहाँ पर क्या आ गया, दो वर्ड प्रॉब्लम आ गए। क्या आ गए, दो वर्ड प्रॉब्लम आ गए, उनको हम लोगों ने सॉल्व किया इक्वेशन ऑफ टेंजेंट और नॉर्मल में। फिर जब हम लोगों ने 4.2 स्टार्ट किया, 4.2 पे चलते, देखो ये रहा 4.2। जब हम लोगों ने 4.2 स्टार्ट किया तो 4.2 में हम लोगों ने यहाँ पे कुछ क्वेश्चन सॉल्व किए जिनमें पता लगाना होता था फंक्शन इंक्रीजिंग है कि डिक्रीजिंग है। कुछ क्वेश्चन सॉल्व किए जिसमें से ऑलरेडी पता था कि फंक्शन इंक्रीजिंग है, बस एक्स की वैल्यू पता लगानी होती थी। और यहाँ पर कुछ क्वेश्चन सॉल्व किए जिनमें ऑलरेडी पता था कि फंक्शन डिक्रीजिंग है और एक्स की वैल्यू पता लगानी होती थी। लेकिन इस एक्सरसाइज में कहीं पर भी कोई वर्ड प्रॉब्लम नहीं था। इस बात को दिमाग में बिठाना, 4.1 में इक्वेशन ऑफ टेंजेंट नॉर्मल में हम लोगों ने वर्ड प्रॉब्लम किया था।
लेकिन 4.2 में इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग में कोई भी वर्ड प्रॉब्लम हम लोगों ने नहीं किया। उसके बाद अगर हम लोग थोड़ा नीचे आएंगे 4.3 पे अगर चलेंगे तो 4.3 अपना कहाँ पर है, 4.3 ये रहा। अच्छा, यहाँ पर भी हम लोगों ने कुछ क्वेश्चन सॉल्व किए, उसके जस्ट बाद 1 2 3 तीन तीन कंटिन्यूसली हम लोगों ने वर्ड प्रॉब्लम सॉल्व किए 4.3 में भी। तो तीन एक्सरसाइज कर चुके हैं, दो में वर्ड प्रॉब्लम सॉल्व किए थे 4.1 में और 4.3 में। एक लौता एक्सरसाइज बचा जिसमें वर्ड प्रॉब्लम नहीं सॉल्व किए, वो कौन सा, 4.2। कौन सा बचा, 4.2। और 4.2 में टॉपिक क्या चल रहा था, इंक्रीजिंग फंक्शन और डिक्रीजिंग फंक्शन। तो बस अपने बोर्ड को ये बात भी समझ में आई कि यार 4.1 में वर्ड प्रॉब्लम करा दिया, 4.3 में वर्ड प्रॉब्लम करा दिया, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग जो टॉपिक था 4.2 का उस पर कोई वर्ड प्रॉब्लम नहीं करवाया हम लोगों ने। तो उन लोगों ने क्या किया मालूम है, 4.2 के जो वर्ड प्रॉब्लम्स होने चाहिए थे, जो 4.2 में होने चाहिए थे इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग फंक्शन के वर्ड प्रॉब्लम, वो हम लोगों को दे दिया गया है 4.4 के अंदर। वो किसके अंदर दिया गया है, 4.4 के अंदर। तो बेसिकली 4.4 हम लोग जब करना स्टार्ट करेंगे तो हम लोग इंक्रीजिंग फंक्शन और डिक्रीजिंग फंक्शंस के वर्ड प्रॉब्लम्स करेंगे। क्या करेंगे, इंक्रीजिंग फंक्शन और डिक्रीजिंग फंक्शन के वर्ड प्रॉब्लम। अच्छा, पूरा 4.4 सिर्फ इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग का वर्ड प्रॉब्लम करने में जाएगा क्या? नहीं, पूरा का पूरा एक्सरसाइज वर्ड प्रॉब्लम नहीं करेंगे हम लोग इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग का। 4.4 में और भी टॉपिक्स हैं, पर स्टार्टिंग के जो कुछ क्वेश्चंस हैं ना वो किसके ऊपर बेस्ड है, इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग फंक्शन के ऊपर बेस्ड है। समझ में आया? अच्छा, एक चीज़ तो हम लोग समझ गए। अच्छा, एक चीज़ तो कंफर्म है, स्टार्टिंग के क्वेश्चन इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग वाले। तो अभी इस वीडियो में हम लोग जो क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे ऑफकोर्स सी बात है वो भी किसका होगा, इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग का क्वेश्चन होगा। कुछ बातें और कर लेते हैं जो हम लोगों को एक्सरसाइज स्टार्ट करने से पहले क्या होनी चाहिए, पता होनी चाहिए। वो कौन सी बातें, यहाँ पर ज़रा ध्यान से देखना और समझने की कोशिश करना। तुम लोग को पता है डिमांड और प्राइस, डिमांड और प्राइस। जब मैं बात करता हूँ डिमांड की और प्राइस की, किसी भी प्रोडक्ट का डिमांड और प्राइस, डिमांड मतलब क्या होता है कि इस प्रोडक्ट की कितनी मांग है, मार्केट में कितने ऐसे लोग हैं जो उस प्रोडक्ट को खरीदना चाहते हैं, उसकी कितनी डिमांड है। और प्राइस यानी कितने रुपए में वो प्रोडक्ट क्या हो रहा है, मिल रहा है। मान लो मैंने कोई एक एक्स वाई जेड प्रोडक्ट बनाया, उसको 100 लोग खरीदना चाहते हैं तो ये 100 लोगों की डिमांड है, और उसकी प्राइस 200 रुपये है तो 200 रुपये उसकी प्राइस है, है ना। तो डिमांड और प्राइस तो हम लोग समझते हैं, लेकिन हम लोगों को एक चीज़ और समझ में आनी चाहिए कि डिमांड और प्राइस एक दूसरे से इंटर रिलेटेड है। कैसे इंटर रिलेटेड है? तुम लोग एक चीज़ सोचो, अगर किसी प्रोडक्ट की प्राइस बढ़ जाएगी, अगर किसी प्रोडक्ट की प्राइस बढ़ जाएगी तो ऑफकोर्स सी बात है उसका डिमांड ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। क्योंकि देखो प्राइस अगर बढ़ेगा, मान लो कोई सामान, मान लो आज मोबाइल फ़ोन्स आते हैं, आज, आज एक एवरेज मोबाइल फ़ोन 10-12 हज़ार के अंदर मिल जाता है। एवरेज मोबाइल फ़ोन की अगर मैं बात करूँ तो 10-12 हज़ार के अंदर एक मोबाइल फ़ोन मिल जाता है, एक स्मार्टफोन मिल जाता है। अगर आज के टाइम पे ऐसा कर दिया जाए कि नहीं, मिनिमम एक मोबाइल फ़ोन, एक स्मार्टफोन खरीदने के लिए तुम्हें 2 लाख रुपए खर्चा करना पड़ेगा। आज 10-12 हज़ार में मिल रहा है तो देखो हर किसी के पास मोबाइल फ़ोन है, मतलब कि प्राइस कम है, डिमांड बहुत ज़्यादा है। अगर मैंने प्राइस बढ़ा दिया, मैंने बोल दिया कि नहीं मिनिमम एक अपने को मोबाइल फ़ोन खरीदने के लिए 2 लाख रुपए खर्च करना पड़ेगा मिनिमम, तो क्या सबके पास मोबाइल होगी? नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि सब लोगों के पास उतनी पावर ही नहीं है, उतने पैसे ही नहीं है कि वो लोग मोबाइल फ़ोन खरीद पाए। तो डिमांड ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगी, मोबाइल फ़ोन की कम हो जाएगी। तो हम लोगों को पता है प्राइस और डिमांड एक दूसरे से इंटर रिलेटेड है। और उधर अगर मैं मोबाइल फ़ोन की प्राइस कम कर दूं तो डिमांड ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी। किसी भी चीज़ की प्राइस बढ़ती है तो डिमांड कम हो जाती है, प्राइस कम होती है तो डिमांड बढ़ जाती है। हम लोगों ने इकोनॉमी में सारी चीज़ें पढ़ रखी हैं। तो फिलहाल बस इस चीज़ को समझते हैं कि price and demand are inter related. इसीलिए जब हम लोग डिमांड का कोई फॉर्मूला बनाने बैठते हैं, अब तुम लोग सोचो अगर मैं डिमांड के लिए एक फॉर्मूला बनाने बैठा कि यार कोई फॉर्मूला बनाओ जिसमें से डिमांड कैलकुलेट किया जा सके, क्या कैलकुलेट किया जा सके, डिमांड। तो अगर मैं डिमांड का कोई फॉर्मूला बनाने बैठूंगा ना, तो डिमांड को क्या लिखेंगे, डी। डिमांड को क्या लिखेंगे, डी। और इसका जो कोई फॉर्मूला बनाने बैठूंगा तो यहाँ पे कुछ तो टर्म्स आएंगे ना, वो सारे टर्म पी वाले होंगे। किसके होंगे, पी। पी यानी प्राइस के होंगे। मतलब यहाँ पर कुछ ऐसा आ जाएगा, मान लो four P square minus seven P plus twenty six, है ना। एग्जैक्टली यही नहीं आएगा, लेकिन मैं बता रहा हूँ कि जब डिमांड का फॉर्मूला बनाऊंगा यानी डी के लिए फॉर्मूला बनाऊंगा तो उस फंक्शन के अंदर सारे टर्म्स किसके होंगे, प्राइस के होंगे। क्यों? क्योंकि डिमांड डिपेंड्स अपॉन प्राइस। तो डिमांड का function is dependent upon price. तो डिमांड के फॉर्मूले में कभी भी सारे टर्म्स किसके होंगे, पी के होंगे। और सेम इसका वाइस वर्सा, अगर मैं प्राइस के लिए कोई फॉर्मूला बनाने जाऊँ तो अंदर जितने भी टर्म्स आएंगे वो किसके आएंगे, डिमांड के आएंगे। मतलब क्या हो सकता है, मे बी ऐसा four D square minus seven D plus twenty six. मैं एग्जैक्टली देखो ये सिर्फ एग्जाम्पल्स हैं, ऐसा एग्जैक्टली मैं समझ नहीं रही ऐसा कोई फॉर्मूला अपने को है, ये कोई फॉर्मूला नहीं, मैं बस बता रहा हूँ कि अगर तुम डिमांड का फॉर्मूला बनाते हो, डी के लिए फॉर्मूला बनाओगे तो अंदर सारे टर्म किसके मिलेंगे, प्राइस के। अंदर सारे टर्म किसके मिलेंगे हम लोगों को, प्राइस, प्राइस। समझ में आया? और अगर मैं पी के लिए फॉर्मूला बनाऊँ तो अंदर सारे टर्म किसके मिलेंगे, डिमांड के मिलेंगे, डिमांड डी डी। समझ में आया? तो अभी हम लोग जो स्टार्ट, अभी आज के इस वीडियो में हम लोग जो क्वेश्चंस करने वाले हैं वो इन्हीं टॉपिक्स के ऊपर बेस्ड है, डिमांड और प्राइस। अच्छा, डिमांड और प्राइस के ज़्यादा डेप्थ में जाने की ज़रूरत नहीं है, हम लोग इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग फंक्शन की जो चीज़ें पढ़ी थी हम लोगों ने उन्हीं का यूज़ करके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। Let us start with the question part. चलो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं, चलते हैं क्वेश्चन नंबर 1 की तरफ। Let us move towards question number 1। Question number 1 से स्टार्ट करते हैं। क्या दिया क्या क्वेश्चन नंबर 1 के अंदर? क्वेश्चन नंबर 1 में दिया है कि the demand function of a commodity at price is given as this.
यहाँ पर देखो मुझे डिमांड फंक्शन दिया है, डिमांड फंक्शन यानी कि सीधे सीधे बोलूँ तो डिमांड का फॉर्मूला दे रखा है मेरे को। तो डिमांड फंक्शन, डिमांड का फॉर्मूला मुझे यहाँ पे दे दिया, क्या दिया है, D is equals to forty minus five P upon eight. मैं तो बताया था डिमांड का फॉर्मूला बनाओगे तो उस साइड में राइट हैंड साइड में तुमको क्या मिलेगा, पी मिलेगा, प्राइस मिलेगा। तो डिमांड का फंक्शन यानी डिमांड फंक्शन, डिमांड का फॉर्मूला दे रखा है हम लोगों को ये। और मुझे आगे क्या बोला कि check whether it is increasing और डिक्रीजिंग फंक्शन। मुझे अब ये चेक करना है कि यार डिमांड का फॉर्मूला तो दे दिया, डिमांड फंक्शन तो दे दिया, लेकिन वो डिमांड इंक्रीजिंग फंक्शन है या डिक्रीजिंग फंक्शन है। क्या चेक करना है, इंक्रीजिंग फंक्शन है या फिर डिक्रीजिंग फंक्शन है। एक मिनट एक मिनट, क्या करना है यहाँ पे देखो जरा, पे वी हैव टू चेक कि वो इंक्रीजिंग फंक्शन है कि डिक्रीजिंग फंक्शन है। तो कैसे चेक करते थे पता है हम लोगों को, देखो मैं याद दिलाता हूँ उसमें हम लोग करते क्या थे। हम लोगों को एफ एक्स दिया होता था 4.2 में, हम लोग इसका डेरिवेटिव निकालते थे, हम लोग इससे निकाल लेते थे एफ डैश एक्स, यानी डेरिवेटिव ऑफ एक्स निकाल लेते, फंक्शन का डेरिवेटिव निकालते थे। और अगर ये जो डेरिवेटिव है ये अगर ग्रेटर देन जीरो आया, ये अगर ग्रेटर देन जीरो आया तो इट इज इंक्रीजिंग फंक्शन। वो कौन सा फंक्शन कहलाता था, इंक्रीजिंग फंक्शन। और अगर मान लो यही एफ डैश एक्स, यही डेरिवेटिव ऑफ एक्स, ये अगर लेस देन जीरो आया तो it will be called as decreasing function. समझ में आया? इतना हम लोगों ने पढ़ा था, जो भी फंक्शन दिया उसका डेरिवेटिव निकाल लो, अगर वो ग्रेटर देन जीरो आया तो इंक्रीजिंग फंक्शन, लेस देन जीरो आया तो इंक्रीज, डिक्रीजिंग फंक्शन। समझ में आया? तो चलो ठीक है, यहाँ पर भी करते हैं, बहुत आसान है। देखो मैं बताता हूँ, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग चेक करना है, किसके लिए चेक करना है, इस डिमांड फंक्शन के लिए। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ गिवन फंक्शन, गिवन फंक्शन। तो क्या फंक्शन दे रखा है, दे रखा है d is equals to forty minus five P upon में eight. D is equals to forty minus five P upon में एट। ये मुझे क्या दे रखा है, मेरा फंक्शन दे रखा है। अब मुझे इसको चेक करना था इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग। तो पहला स्टेप फंक्शन एफ एक्स दिया होता था, एफ एक्स की जगह पे ये दे रखा है, कोई फर्क नहीं पड़ता, वो भी फंक्शन है भी फंक्शन है। फिर वहां पे निकालना होता था एफ डैश एक्स, यानी एफ एक्स का डेरिवेटिव करना होता था। तो यहाँ पे हम लोग इसका क्या कर देंगे, डेरिवेटिव कर देंगे। अच्छा डेरिवेटिव कैसे करेंगे बच्चा, अब देखो यहाँ पे बहुत ट्रिक है। डेरिवेटिव कैसे करेंगे, हम लोग यहाँ पे लिखेंगे differentiating with respect to x, ऐसे लिखते थे ना। लेकिन मुझे एक बात बताओ, वो तब लिखते थे जब फंक्शन में एफ एक्स होता था। यहाँ पर कहीं पे भी फंक्शन में एक्स दिखाई दे रहा है क्या? नहीं दिखाई दे रहा है। तो इतना तो कंफर्म है, डिफरेंशिएटिंग विथ रिस्पेक्ट टू, यहाँ पर एक्स तो नहीं आएगा। अच्छा एक्स नहीं आएगा तो क्या आएगा? ये मैंने डिफरेंशिएशन चैप्टर में पढ़ाया था कि कभी भी डेरिवेटिव जब लिया जाता है तो वो राइट हैंड साइड वाले वेरिएबल को देख कर लेते हैं। ये मेरा लेफ्ट हैंड है, ये मेरा राइट हैंड है, ये लेफ्ट हैंड साइड, ये right hand side. Right hand side में कौन सा वेरिएबल है? पी। तो डिफरेंशिएट जब करूंगा तो विथ रिस्पेक्ट टू पी करूंगा, डिफरेंशिएट जब करूंगा तो विथ रिस्पेक्ट टू पी करूंगा, क्योंकि कभी भी राइट हैंड साइड वाले वेरिएबल को देख के डिफरेंशिएट किया जाता है। तो मैंने क्या differentiate with respect to P.
अच्छा, differentiate with respect to x करते थे, इधर आ जाता था डी अपॉन डी एक्स। अब यहाँ पे पी से किए तो क्या आ जाएगा, डी अपॉन डी पी, किसके साथ, डी के साथ। यहाँ पर डी अपॉन डी पी किसके साथ, यही पूरे क्वेश्चन के साथ, forty minus five P upon eight upon में एट, खत्म हो गया। अच्छा, इसके आगे क्या करेंगे अभी, तो इसके आगे हम लोग करेंगे, ज़्यादा कुछ नहीं करेंगे। देखो ये तो बहुत सिंपल है यार, यहाँ पे कुछ हो ही नहीं सकता। तो ये छोटा डी, उसके बाजू में बड़ा डी अपॉन में डी पी, इसको तो ऐसे ही छोड़ दो, इसका कुछ नहीं हो सकता। वहाँ पर करते हैं, जैसे वहाँ पे D Y upon D X आ जाता है, वहाँ पे D D upon D P आ गया। यहाँ पर डेरिवेटिव लेना स्टार्ट करते हैं। पहले फोर्टी का डेरिवेटिव लेंगे। अच्छा, फोर्टी क्या है, फोर्टी तो एक कांस्टेंट है, और कांस्टेंट का डेरिवेटिव क्या आता है, जीरो। तो फोर्टी का डेरिवेटिव क्या आ जाएगा, जीरो। फिर माइनस, यहाँ पे फाइव पी अपॉन में एट लिखा है, जरा ध्यान से देखना, फाइव पी अपॉन में एट। अगर मैं इतने पार्ट को देखूँ फाइव अपॉन एट, तो ये तो कांस्टेंट टर्म है, और कांस्टेंट जब किसी के साथ हो तो उसका डेरिवेटिव नहीं लेते, एज इट इज़ लिखते हैं। तो फाइव अपॉन एट को तो मैं क्या करता हूँ, एज इट इज़ लिख देता हूँ, तो उसका डेरिवेटिव नहीं लूँगा। तो डेरिवेटिव किसका लेंगे, उस पी का। तो पी का डेरिवेटिव कितना आएगा, ऑफकोर्स ही बात है वन आएगा। जैसे differentiate with respect to x किया तो एक्स का डेरिवेटिव वन आता था, वैसे differentiate with respect to P किया तो पी का भी डेरिवेटिव कितना आएगा, वन ही आएगा ना। तो वहाँ पर कितना आ गया आंसर, वन आ गया। तो देयरफॉर यहाँ पर डी डी अपॉन में D P is equals to zero का तो मतलब नहीं है, फाइव वन ज़ा फाइव, तो माइनस फाइव अपॉन में एट, ये मुझे मिल गया डेरिवेटिव। ये मुझे क्या मिला, डेरिवेटिव मिल गया। जैसे वहाँ पे एफ डैश एक्स मिलता था ना, वैसे वहाँ पर हम लोगों को ये वाला डेरिवेटिव मिल गया। अच्छा, एफ डैश एक्स मिलने के बाद करते क्या थे, देखते थे कि जो डेरिवेटिव आया ग्रेटर देन जीरो है कि लेस देन जीरो है। अब मुझे साफ साफ दिखाई दे रहा है ये लेस देन जीरो है। ये कौन सा, ये क्या है, ग्रेटर देन जीरो कि less than zero, less than zero ना निगेटिव में है, तो मैं लिखूंगा देयरफॉर डी डी अपॉन में D P is less than zero. अगर वो लेस देन जीरो है तो therefore it is decreasing function. ये कौन सा फंक्शन है, डिक्रीजिंग फंक्शन है। क्यों डिक्रीजिंग फंक्शन है भाई, क्योंकि डेरिवेटिव लेस देन जीरो आया, ग्रेटर देन जीरो आता तो इंक्रीजिंग फंक्शन है, अभी डिक्रीजिंग फंक्शन हो गया। एकदम आसान है। देखो बस चीज़ें करने का ना, जो टर्म्स हम लोग लिखते थे, जिन टर्म्स का यूज़ करते थे वो बदल गया, लेकिन क्वेश्चन तो और आसान बन चुके अपने। एक बार ज़रा एक बार ध्यान से अगर मैं देखूं, कुछ भी नहीं था, डिमांड फंक्शन मेरे को दे रखा था, मैंने क्या किया, उसका डेरिवेटिव निकाला। डेरिवेटिव निकालते टाइम ध्यान रखना है कि राइट हैंड साइड में पी है तो पी से डिफरेंशिएट करना, और यहाँ पर डी अपॉन डी एक्स नहीं, डी अपॉन डी पी आएगा दोनों साइड। इसको तो D D upon D P as it is लिखेंगे। इसका डेरिवेटिव निकाला, निकालने के बाद मैंने क्या देखा कि अरे यार जो आंसर आ रहा है निगेटिव आ रहा है। आंसर अगर निगेटिव आता है यानी लेस देन जीरो, और लेस देन जीरो मतलब कौन सा फंक्शन, डिक्रीजिंग फंक्शन। और क्वेश्चन में यही तो दिया था ना कि चेक करो whether it is an increasing function और डिक्रीजिंग फंक्शन। तो बस यहाँ पे क्वेश्चन खत्म हुआ। Let us move towards the second question.
Let us move towards the second question. अब सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं कि सेकंड क्वेश्चन में क्या दे रखा है हम लोगों को। अब देखो सेकंड क्वेश्चन में भी वही प्राइस और डिमांड की बात चल रही है। क्या लिखा है कि the price P for demand D is given as this. सबको छोड़ो, इस फॉर्मूले को देखो, इस फंक्शन को देखो, फंक्शन बोलो फॉर्मूला बोलो, मैथमेटिक्स से टर्म्स चलते हैं। देखो इस फंक्शन को अगर मैं देखूं तो ये फंक्शन मुझे प्राइस का दिख रहा है, ये प्राइस का फॉर्मूला है, मतलब कि पी का फंक्शन है। और यहाँ पे राइट हैंड साइड में सारे क्या रखे, डिमांड रखे गए। तो मैंने तो तुम लोगों को स्टार्टिंग में बता दिया था कि प्राइस का फंक्शन जब बनेगा तो अंदर सब डिमांड ही रहेगा। तो ये प्राइस फंक्शन मुझे दे रखा है। अब मुझे क्या बोला कि find D for which price is increasing. जरा इस चीज़ को जरा ध्यान से देखना, यहाँ पे ये नहीं बोल रहा कि चेक करो कि जो फंक्शन है वो इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग है, चेक करने के लिए नहीं दिया है। हम लोगों को बोल रहा है कि जो फंक्शन है प्राइस का वो इंक्रीजिंग फंक्शन है, पहले से बता दिया कि फंक्शन इंक्रीजिंग है। अब तुम डी की वैल्यू निकालो, find D, D find out करो, फंक्शन पहले से इंक्रीजिंग बता दिया है। याद करो 4.2 में होता था, 4.2 में हम लोगों को कैसा देता था, हम लोगों को ऑलरेडी बोल देता था कि फंक्शन इंक्रीजिंग है, एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करो। सेम क्वेश्चन ऑलरेडी बोल दिया कि फंक्शन इंक्रीजिंग है और किसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, डी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे, कैसे करेंगे ज़रा ध्यान से देखो। सबसे पहले हम लोग गिवन फंक्शन लिखेंगे, गिवन फंक्शन क्या दिया है गिवन फंक्शन, ये दे रखा है p is equals to क्या दे रखा है 183, फिर क्या लिखा है प्लस 120d, फिर वहां पे क्या लिखा है माइनस थ्री डी का स्क्वायर। ये हो गया। अच्छा इसके बाद मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे ऑलरेडी बोला इंक्रीजिंग फंक्शन है, तो मैंने हम लोग मैं एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करते थे उस टाइम पे। देखो कैसे करते थे, पहले इसका डेरिवेटिव निकालो, और केस में पहले डेरिवेटिव निकालो, तो मैं भी डेरिवेटिव निकाल लेता हूँ। मैं करूँगा differentiating with respect to D. अच्छा डी से क्यों किया, मैंने बताया था रीजन, राइट हैंड साइड में जो रहता है उससे करते हैं, यहाँ पे डी है तो डी से किया, तो यहाँ पर आ जाएगा d upon d d P के साथ, यहाँ पर भी आ जाएगा d अपॉन डी डी इस पूरे क्वेश्चन के साथ, that is 183 plus 120 D minus three D का स्क्वायर, खत्म हो गया। चलो डेरिवेटिव ले लेते हैं। अब देखो ये क्या हो जाएगा, डी पी अपॉन में डी डी, ये जाएगा डी पी अपॉन में डी डी, यहाँ पे तो कुछ नहीं होगा। इधर देखो 183 कांस्टेंट है, कांस्टेंट का डेरिवेटिव क्या आता है जीरो, तो इस कांस्टेंट का derivative straight forward zero plus 120। अच्छा ये जो 120 को मैंने क्यों लिखा, 120 कांस्टेंट है पर डी के साथ है, और कांस्टेंट जब किसी के साथ हो तो उसका डेरिवेटिव नहीं लेते हैं, तो उसका तो डेरिवेटिव नहीं लिया, डी का डेरिवेटिव ले लेंगे, कितना आ जाएगा 1, फिर आया माइनस, फिर है थ्री, थ्री भी कांस्टेंट है पर डी स्क्वायर के साथ है तो एज इट इज लिख देंगे, डी स्क्वायर का डेरिवेटिव ले लेंगे, कितना आ जाएगा टू डी, कितना आ जाएगा टू डी। और उसके आगे सॉल्व करते हैं, यहाँ पे साइड में ही कर लेते हैं ना, क्यों मालूम स्क्रॉल करने की जरूरत है। तो यहाँ पे आया D P upon D D, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ डी पी अपॉन में D D is equals to, इधर पे क्या है जीरो है, जीरो का तो मतलब नहीं है। वन ट्वेंटी वन सा कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी वन सा वन ट्वेंटी, फिर बीच में माइनस दे रखा है तो मैं माइनस लिख देता हूँ। अच्छा उसके बाद क्या है, यहाँ पर थ्री है, यहाँ पर टू है, थ्री टू सा कितना होता है सिक्स, थ्री टू सा सिक्स और डी, तो मैं यहाँ पर क्या लिखूंगा सिक्स डी, मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा सिक्स डी। ये मुझे मिल गया डेरिवेटिव, ये मुझे क्या मिल गया डेरिवेटिव। अब इसके आगे क्या करना है, देखो क्वेश्चन में क्या बोला था, और जब हम लोगों को बोलता था चेक करो इंक्रीजिंग है कि डिक्रीजिंग है, तो हम लोग डेरिवेटिव निकालते थे, फिर देखते थे कि पॉजिटिव आ रहा है कि नेगेटिव। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन में ऑलरेडी बोल दिया है कि फंक्शन इज इंक्रीजिंग, मतलब कंफर्म जो डेरिवेटिव आया वो ग्रेटर देन जीरो ही होगा, कंफर्म है। जो, जो आंसर आया है डेरिवेटिव का कंफर्म ग्रेटर देन जीरो होगा क्योंकि फंक्शन इंक्रीजिंग है। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा but it is an increasing function, मैं क्या लिखूंगा but it is an increasing function, की जो फंक्शन दिया गया है वो कौन सा फंक्शन है, वो है एक इंक्रीजिंग फंक्शन। और इसीलिए क्योंकि वो एक इंक्रीजिंग फंक्शन है, इसीलिए जो डेरिवेटिव आया यानी डी पी अपॉन में डी डी, ये वाला जो डेरिवेटिव आया ये ऑलवेज क्या होगा ग्रेटर देन जीरो, ये क्या होगा ग्रेटर देन जीरो, इतना मुझे पता है पहले से। अच्छा अब एक काम करते हैं, जो D P upon D D इसकी जगह पे इसकी वैल्यू रख देते हैं। इसकी वैल्यू क्या आई थी वन ट्वेंटी माइनस सिक्स डी, तो मैं लिख देता हूँ one twenty minus six D greater than zero. इतना समझ में आया। अच्छा मुझे किसकी वैल्यू चाहिए, मुझे वैल्यू चाहिए डी की, मुझे वैल्यू किसकी चाहिए, डी की वैल्यू चाहिए। तो एक काम करता हूँ, ये जो वन ट्वेंटी दिख रहा है इस वन ट्वेंटी को इधर से उधर भेज देता हूँ। देखो यहाँ पर ये जो वन ट्वेंटी दिख रहा है इस वन ट्वेंटी को उधर से उधर भेज देता हूँ, तो क्या हो जाएगा, तो कुछ ऐसे हो जाएगा। यहाँ पर बचेगा minus six D, minus six D greater than, ये वन ट्वेंटी उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस वन ट्वेंटी, ये वन ट्वेंटी उधर जाके क्या हो जाएगा माइनस वन ट्वेंटी। अब ये जो माइनस सिक्स है यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, इसको उधर भेज दूंगा तो क्या हो जाएगा डिवाइड हो जाएगा, तो D greater than minus one twenty, इस माइनस सिक्स को उधर भेजूंगा तो अपन में माइनस सिक्स, ये माइनस माइनस कटेगा, सिक्स से इसको काटूंगा सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व जीरो, मिला जुला कर D is greater than twenty. ये हम लोगों को मिल गई डी की वैल्यू। हम लोग को क्या मिल गई, डी की वैल्यू मिल गई कि d is greater than twenty. ज़रा ध्यान से देखो कैसे किया, बहुत आसान था। मुझे क्वेश्चन में पहले से एक प्राइस फंक्शन दिया था, बोला था इंक्रीजिंग है, फंक्शन इंक्रीजिंग है बच्चा, डी की वैल्यू पता लगाओ। सेम क्वेश्चन 4.2 में करते थे, एक्स की वैल्यू पता लगाते थे। कैसे करना होता है, पहले फंक्शन को लिखो, फिर डेरिवेटिव निकाल लो, निकाला, फिर बताओ क्योंकि वो इंक्रीजिंग फंक्शन इसलिए कंफर्म ग्रेटर देन जीरो होगा। अब ग्रेटर देन जीरो है तो उसमें उसकी वैल्यू डाली, इसको थोड़ा सा इधर उधर सॉल्व किया और डी की डी की वैल्यू क्या हो गई, निकल गई।
और इसी के साथ अपने इस एक्सरसाइज में जितने भी प्राइस और डिमांड वाले क्वेश्चंस थे, प्राइस फंक्शन और डिमांड फंक्शन के जितने भी क्वेश्चंस थे वो यहीं पर खत्म होते हैं। सिर्फ क्वेश्चन नंबर 1 और 2 प्राइस और डिमांड के ऊपर बेस्ड था। इसके आगे के क्वेश्चंस अलग टॉपिक के ऊपर बेस्ड होंगे, तो उन क्वेश्चंस को हम लोग कवर करेंगे अगले वीडियो में। अब इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.